kalpant ध्यान साधना में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। आज की साधना के लिए किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। आंखें कोमलता से बंद, हाथों को ज्ञानता में रखें, कमर गर्दन सीधी और सहज हो जाएं। सहज श्वासों के साथ जो श्वास अंदर जा रहा है, जो श्वास बाहर आ रहा है, उन श्वासों के साथ सहज होते जाना है, सरल होते जाना है। प्रत्येक अंदर जाने वाली श्वास अनंत ऊर्जा का भंडार लेकर अंदर जा रही है और ये ऊर्जा, ये एनर्जी पूरे शरीर में प्रवाहित होती जा रही है। प्रत्येक श्वास के साथ बढ़ती हुई एनर्जी के प्रवाह का एहसास करें। बढ़ती हुई श्वास का एहसास और श्वास के साथ बढ़ती हुई एनर्जी शरीर के रोम रोम में फैलती हुई, शरीर के प्रत्येक सेल्स तक जाती हुई, शरीर के प्रत्येक सेल्स तक एनर्जी फैलती जा रही है।
ऊर्जा फैलती जा रही है। एनर्जी का प्रवाह बढ़ता जा रहा है। ऊर्जा की तरंगें बढ़ती जा रही हैं। बढ़ती हुई एनर्जी का एहसास शरीर के रोम रोम में बढ़ती एनर्जी का एहसास, एनर्जी का एहसास शरीर से होता हुआ, शरीर से होता हुआ चेतना गहरे अंत जगत में प्रवेश करते हुई अनंत गहराई में जाते हुई गहरे ध्यान में प्रवेश करते हुई गहरी शांति में, गहरी समाधि में प्रवेश होती हुई।
गहरे शांति में डूबते जाना है। जीवन का प्रत्येक कार्य जो भी करते हैं या फिर जिस भी कार्य के बारे में सोचते हैं, उस कार्य को करने के सबके अपने अपने ढंग हैं, अपने अपने तरीके हैं। और वह सोचना ही कार्य के लिए मार्ग तैयार कर देता है। अंत चेतना में मार्ग बन जाता है। उस पर चलने से या तो ऊर्जा की प्राप्ति होती है या फिर ऊर्जा खर्च हो जाती है। जब हम ध्यान करते हैं या फिर कोई सकारात्मक कार्य करते हैं तो ऊर्जा का प्रवाह सकारात्मक हो जाता है, ऊर्जा बढ़ती चली जाती है। और वहीं अगर हम क्रोध करते हैं, तनावग्रस्त हो जाते हैं, तो वही ऊर्जा घटने लगती है, खर्च होने लगती है।
गहरी शांति में जाने से, गहरे आनंद में जाने से ऊर्जा बढ़ती चली जाती है। वहीं क्रोध, ईर्ष्या, घृणा जैसी भावदशा में एनर्जी घटनी भी शुरू हो जाती है। क्रोध के बाद शांत हो जाते हैं, भावदशा बदलती रहती है। लगता है कि अंदर कुछ भी घटित नहीं हुआ, सब कुछ शांत हो चुका है, लेकिन ऐसा नहीं होता। चाहे आप ध्यान की अवस्था में जाएं या फिर क्रोध की अवस्था में, और उसके बाद सामान्य अवस्था में आ जाएं, तंत्र जगत में, चेतना की दुनिया में, अचेतन मन में वो भाव एकत्रित हो जाता है। अगर केवल घटना घट चुकी होती और भाव दशा बदलने के बाद सब कुछ खत्म हो गया होता तो सूक्ष्म जगत में वो भाव इकट्ठा नहीं होता। कुछ क्षण पहले भाव जो थी वो अब कुछ सूक्ष्म जगत में नीचे अचेतन में दब गई। चेतना की अनंत गहराइयों में, और इसका फिर बार बार समय आता है, वह प्रतीक्षा करता है।
कि कब उसे ऊपर आना है, और जैसे ही उसके अनुसार माहौल पैदा होता है तुरंत वही भाव दशा प्रकट हो जाती है। आप बिल्कुल शांत बैठे हुए हैं, अचानक किसी ने कुछ कह दिया, आप आग बबूला होने लगे, क्रोध करने लगे। तो अगर अंतर जगत में वो क्रोध, वो भाव दशा अंदर नहीं होती तो बाहर प्रकट नहीं होती। और क्योंकि हमने उस भाव दशा को कहीं ना कहीं सूक्ष्म जगत में प्रवेश करा दिया था, इसीलिए वही भाव दशा समय और माहौल तैयार होने पर बाहर प्रकट हो जाती है। ऐसे ही प्रत्येक बीज इकट्ठा होता रहता है, चाहे फिर वो बीज किसी भी भाव दशा का क्यों ना हो। किसी विचार को अगर पनपने में सहयोग देते हैं तो उसे ऊर्जा दे रहे होते हैं, और फिर वही भावदशा एक आदत का रूप ले लेगी। क्रोधित व्यक्ति बार बार क्रोध करते हैं, ध्यानी व्यक्ति बार बार ध्यान करते हैं।
और लगातार बार बार करने से वह आदत बन जाती है, स्वभाव बन जाती है। इसीलिए शांत व्यक्ति को शांति में जाना अच्छा लगता है, क्रोध करने वाले व्यक्ति को हर वक्त क्रोध करना अच्छा लगता है। जो व्यक्ति जैसा भी है वह उसी भाव दशा में जीवन को जीना चाहता है, भाव दशा को बदलने को तैयार ही नहीं होता। ये भाव दशा ही कर्मों का निर्माण कर रही है। हम बनते चले जाते हैं, हम आदत के द्वारा जीते चले जाते हैं। उन आदतों को पूर्ण करने के लिए शरीर से एनर्जी एकजुट होती रहती है। धीरे धीरे आदत ही मालिक बन जाती है और चेतना एक नौकर की तरह कार्य करती चली जाती है। आदत कहती है कि क्रोध करो तो क्रोध करते हैं, आदत कहती है कि शांति से ध्यान करें तो ध्यान करते हैं, आदत कहती है कि काम करें तो काम करते हैं।
निरंतर। इसीलिए गहरे ध्यान में जाना है कि जो आदत है वह सकारात्मक बनी रहे और वह स्वभाव में जुड़ जाए। अंत जगत में उसका प्रभाव बढ़ता चला जाए। निरंतर ऊर्जा सकारात्मक बढ़ती चली जाए। अनंत गहराइयों में, सूक्ष्म जगत में कर्म का सिद्धांत यही है कि उस कार्य को आप बार बार दोहरा रहे हैं। एक ही आदत, एक ही स्वभाव, एक ही विचार को मन के अचेतन में प्रवेश करा रहे हैं और वह कर्म मजबूत होता चला जा रहा है। और फिर एक कैदी का, एक गुलाम का जीवन जीते हैं। ये गुलामी की बेड़ियां बड़ी सूक्ष्म होती हैं। ये आदतें, संस्कार, मान्यता सब कर्म होते हैं जिन्हें निरंतर करते रहते हैं और शरीर के चारों ओर घूमते रहते हैं और उसमें उलझ कर रह जाते हैं। निरंतर सोचते चले जाते हैं, लेकिन फिर भी सोचते हैं कि कुछ नहीं सोच रहे। निरंतर कर्म तैयार करते चले जाते हैं। लेकिन अगर कोई अचानक आपसे कहता है कि आप दिन भर सोचते हैं, तो आप स्वीकार नहीं करते कि कोई विचार लगातार चल रहा है। हम सोचते हैं कुछ भी विचार नहीं है। किसी से भी पूछे तो वह यही कहता है कि मैं कुछ नहीं सोचता। लेकिन सूक्ष्म जगत में लगातार वो सोचता चला जाता है, लगातार कर्म तैयार करता चला जाता है और कर्म का फल भी भोगता चला जाता है। इसीलिए कहते हैं कि जो बीज बोया जाएगा वही फल तैयार होगा।
हम सोचते हैं कि सब कुछ हमारे ढंग से होना चाहिए, लेकिन जो सोचते हैं वो हमारा स्वभाव, हमारी आदत या हमारे संस्कार या मान्यताओं में है। उसी से हम सही या गलत का फैसला कर रहे हैं। चेतना स्वतंत्र नहीं है। मान्यता और संस्कार, आदत, स्वभाव, कर्म, इनके बंधनों में बंधी है। जो कुछ अंदर होता है वही बाहर प्रकट होता है। अचानक बिना किसी कारण के कुछ भी नहीं होता। पूरे दिन चौबीस घंटे अनेक भावदशाएं पैदा होती हैं, अनेक भावदशाएं बदलती जाती हैं। चीजें स्वतंत्रता से बाहर आती हैं और हम डाल देते हैं दूसरे व्यक्ति पर किसके जिम्मेदार आप हैं, जबकि वह सब कुछ आपका ही अपना स्वभाव है, आपका ही सूक्ष्म जगत में इकट्ठा कर्म है।
और इन कर्मों पर मालिक बनने के लिए ये सब कुछ जानना जरूरी है कि जो कुछ भी हो रहा है उस सब का जिम्मेदार मैं स्वयं हूँ। शुरू में इन बातों से कष्ट तो होगा, लेकिन धीरे धीरे सत्य समझ में आने लगेगा। बच्चे अलग ढंग से जी रहे हैं, पत्नी अलग ढंग से जी रही है, पति अलग ढंग से जी रहा है, मित्र पड़ोसी सगे संबंधी सब अलग अलग ढंग से जी रहे हैं और सभी अपनी आदत, स्वभाव और कर्म संस्कारों के माध्यम से, मान्यताओं के माध्यम से जी रहे हैं, उन्हीं की पुनरावृत्ति निरंतर कर रहे हैं। और हमेशा दूसरे के ऊपर सब कुछ डालने का प्रयास होता है। क्रोध आया तो सामने वाले ने करा दिया, कुछ गलत हो गया तो कुछ ने करा दिया, और जब तक अच्छा होता चला जाए तब तक मैं करता जा रहा हूँ। तो इन सबसे आगे बढ़ना है, केवल हर घटना का साक्षी बनना है, साक्षी बनना है, कार्यों को करते जाना है साक्षी बनकर। कोई भावदशा सूक्ष्म मन को, अचेतन मन को न पकड़ पाए। लगातार साक्षी बनते चले जाना है।
हर घटना का हर कोई पूर्ण जिम्मेदार है अपने व्यवहार के लिए। जिम्मेदारियों को स्वीकार करना है, दूसरे के ऊपर नहीं फेंकना। जो कुछ भी कर रहे हैं, जो भी भावदशाएं आ रही हैं, सब स्वयं की अपनी है और हर भावदशा को स्वीकार करते हुए उनका साक्षी बनते जाना है, सहज होते जाना है, साक्षी भाव में डूबते जाना है, साक्षी बनते जाना है, इस आनंद गहराई में डूबते जाना है, इससे बने रहना है और खोते चले जाना है, खोते चले जाना है, खोते चले जाना है।
जो भी अनुभव हो रहे हैं, जो भी एहसास हो रहे हैं, उन अनुभवों को, उन एहसासों को करते हुए धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार हूँ। धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार हूँ। शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास, शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास, और दो गहरे लंबे श्वास, दो गहरे लंबे श्वास। हाथों की उंगलियों में हलचल करें, हथेलियों को रब करें, गर्म करें, आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए चेतना में वापस आ जाएं। सभी चेतना में वापस आ जाएं। आप किसी साधक का अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।